हेलो दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे hazard and hazard Identification के बारे में। तो सबसे पहले definition of hazard, occurrence of potential damage, harm और any health effect on person और environment is called hazard. तो क्या होता है कि जो पोटेंशियल डैमेज, हार्म और एनी हेल्थ इफेक्ट, मतलब कि पोटेंशियल डैमेज अगर किसी मशीनरी या पर्सन को डैमेज हो रहा है, या तो किसी पर्सन को हार्म हो रहा है, या तो एनवायरनमेंट को हार्म हो रहा है, और अगर कुछ हेल्थ इफेक्ट हो रहा है उस चीज़ का करने से या उस प्रोसेस को करने से, तो उसे हम बोलते हैं Hazard. ठीक है, उसके बाद में आएगा क्लासिफिकेशन, क्लासिफिकेशन ऑफ Hazard. आपको थोड़ी राइटिंग से कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद में ओशा के अकॉर्डिंगली, ओशा के अकॉर्डिंगली सिक्स, सिक्स टाइप्स होते हैं। तो सबसे पहला होता है फिजिकल, फिजिकल Hazard, ठीक है। अब फिजिकल Hazard में क्या आता है कि अगर आसपास कोई सी नॉइज़ हो रही है, ठीक है, या तो कोई मूविंग मशीनरी है, या तो कोई मूविंग मशीनरी है, जैसे कि अगर आप इंडस्ट्री में कुछ काम कर रहे हैं और आ, कुछ मूविंग मशीनरी है और उसके ऊपर अगर मशीन गार्डनिंग नहीं है, या तो वर्कर का हाथ आ जाए या कुछ उसे डैमेज हो जाए, तो उसे हम बोलेंगे कि वो आ जाएगा फिजिकल डैमेज में, ठीक है। उसके बाद में आता है हीटिंग, इसी का एक और एग्जांपल है हीटिंग डिवाइस। हीटिंग डिवाइस, अगर कोई सा डिवाइस ज़्यादा हीट है और अगर मान लो कि वर्कर ने बिना ग्लव्स के अगर उसे हाथ लगा ले तो उसका हाथ जल सकता है, तो वो भी एक Hazard में आएगा, ठीक है। उसके बाद में आया सेकंड है केमिकल Hazard. नाम से पता चल रहा है कि केमिकल Hazard मतलब अगर किसी केमिकल से कुछ होता है तो वो केमिकल Hazard में आएगा। जैसे और केमिकल Hazard से डिपेंड रहता है केमिकल की प्रॉपर्टी पे, ठीक है। तो जैसे कि क्या हो गया रिएक्टिविटी, ठीक है, अगर किसी केमिकल की रिएक्टिविटी ज़्यादा है, अगर रिएक्टिविटी होती है तो उससे साइड इफ़ेक्ट्स रहते हैं। उसके बाद में फ्लेमेबिलिटी, फ्लेमे फ्लेमेबिलिटी भी एक तरीके से केमिकल Hazard में आती है, क्योंकि अगर किसी केमिकल में अगर फ्लेम या में अगर स्पार्क जनरेट होता है तो आग लग सकती है, तो वो भी एक केमिकल Hazard में आ जाएगा। उसके बाद में आता है बायोलॉजिकल, बायो Hazard, ठीक है। बायोलॉजिकल Hazard में क्या आ जाएगा आपका, जैसे कि इंसेक्ट बाइट, अगर किसी जानवर ने आपको काट लिया तो सूजन आ जाएगा। अगर कोई सा जहरीला जानवर है तो आपको कुछ और हेल्थ इफेक्ट हो सकता है, आपके जान को खतरा भी हो सकता है अगर वो जहरीला हुआ तो। फिर माइक्रोब्स से, और फिर और हो जाता एनिमल्स, एनिमल से भी होता है, और एक्सेट्रा, ठीक है। फोर्थ में आ जाएगा ergonomical, ergonomical hazard. Ergonomical hazard में क्या आएगा कि जैसे कि मान लीजिए आप कहीं एक सेटअप है आपका ऑफिस का और आप वहाँ पर बैठे हैं, अब वो सेटअप में कुछ ऐसा है कि चेयर आपकी अच्छी नहीं है और आपने एकदम से अंगड़ाई ले ली, तो आपके सेटअप की कुर्सी अगर पीछे हुई और आपके बैक बोन में कुछ हो गया या तो आपके कुछ अंगड़ाई आ गई, तो वो आएगा एर्गोनॉमिक में। तो आप उसको सिंपली बोल सकते हैं कि रिपीटेटिव मूवमेंट, ठीक है। उसके बाद में इनप्रॉपर सेटअप ऑफ सिटिंग, ठीक है। उसके बाद में आ जाएगा फिफ्थ टाइप आ जाएगा साइकोलॉजिकल Hazard. साइकोलॉजिकल Hazard में क्या आ जाएगा, स्ट्रेस, ठीक है, वायलेंस, ठीक है, फिर वर्कलोड, अगर वर्कलोड ज़्यादा है तो आप टेंशन में आएंगे और टेंशन में आएंगे तो वो फिर साइकोलॉजिकल में चले जाएगा, ठीक है। इसीलिए हम फैक्ट्रीज में नाइन टू टेन आवर ही वर्कर को सिर्फ काम करने की सलाह देते हैं कि इससे ज़्यादा जो होगा वो फिर स्ट्रेस बढ़ जाता है, उस पर वर्कलोड भी आ जाता है ना, ठीक है, और एक्सेट्रा। सिक्स्थ जो आएगा वो होगा सेफ्टी Hazard. सेफ्टी Hazard में क्या आ जाएगा, या तो जैसे कि कोई वर्कर है वो हाइट पे वर्क कर रहा है, तो वो हाइट पे वर्क कर रहा है, अगर उसने सेफ्टी बेल्ट नहीं पहना है तो वो गिरेगा, और गिरेगा तो Hazard होगा, ठीक है। तो या आप इसमें क्या क्या इंक्लूड कर सकते हैं, स्लीपिंग, है ना। उसके बाद स्लीपिंग Hazard हो गया। उसके बाद में falling of, falling of tools from height, ठीक है। और क्या होगा कि, अ, उसके बाद में सेफ्टी शूज़ अगर आपने नहीं पहने और आप चल रहे हैं, आपका पैर किसी चीज़ से टकरा गया, हार्ड चीज़ है, तो आपको चोट पहुँचा सकता है, ठीक है, एक्सेट्रा, ठीक है। अब हम आते हैं Hazard Identification पर। अब आते हैं हम Hazard Identification पे। तो Hazard Identification में तीन पॉइंट हमेशा याद रखना है। पहला, Hazard को आइडेंटिफाई करो कि Hazard वहाँ पे हो क्या रहा है। जैसे कि अगर आपको इंसेक्ट बाइट हुआ है तो अगर वो जहरीला हुआ तो आपको कुछ जहरीला हुआ तो आपके है-, आपकी जान को खतरा है। उसके बाद में अगर कोई फिजिकल हुआ है तो मूविंग मशीनरी, अगर मूविंग मशीनरी में अगर मशीन गार्डनिंग नहीं है तो आपको वहाँ से भी हार्म हो सकता है और मशीन को भी हार्म हो सकता है। आपका वर्क बहुत ज़्यादा डिले हो जाएगा अगर उसमें कोई दिक्कत आती है तो। एर्गोनॉमिकल में अगर आपकी सीटिंग, अ, जैसे कि एक कॉमन है कि सीटिंग अरेंजमेंट आपका सही नहीं हुआ तो आपको उसमें प्रॉब्लम हो सकती है। उसके बाद में स्ट्रेस ज़्यादा है, आप ज़्यादा वर्क का लोड ले रहे हैं, आप गुस्सा ज़्यादा कर रहे हैं तो उससे भी वर्क पर लोड होता है और वो भी अपना क्या Hazard में आता है, ठीक है। उसके बाद में सेकंड जो होता है वो होता है रिस्क एनालिसिस, ठीक है। रिस्क एनालिसिस में क्या क्या आ जाएगा कि अगर ये चीज़ें हो रही हैं तो आपको क्या क्या और कहाँ कहाँ पे इफेक्ट होगा और क्या होगा, इस मतलब कि उसको एनालाइज करना है आपको कि क्या क्या हो रहा है और क्या कुछ क्या क्या नहीं हो रहा है, ठीक है। उसके बाद में थर्ड आ जाएगा रिस्क कंट्रोल। अब जो आपने रिस्क एनालाइज करी है कि हाँ भैया ये ये हो रहा है और इसे हमें रोकना पड़ेगा, तो उस चीज़ को रोकने के लिए आपको क्या-क्या कंट्रोल करने पड़ेंगे। जैसे कि अगर सेफ्टी Hazard है, आ, स्लीपिंग है, मतलब कि आपको जो है ये इंटरकनेक्ट, आ, जो कनेक्ट हो गया, ये कैसे हो गया, आ, साइकोलॉजिकल से कनेक्ट हो गया है कि अगर ब-, आ, अगर कोई वर्कर है जो एक्सेस वर्क में कर रहा है, मतलब जो एक्सेस ओवर टाइम कर रहा है और उसने सोया नहीं है वो, और अगर वो ओवर टाइम में अगर सो जाता है अगर मशीन के पास काम करते करते, तो वो लॉस होगा इंडस्ट्री का भी और उस वर्कर का भी। तो क्या क्या कितने यहाँ पे Hazard आ गई, ठीक है। एक सेफ्टी Hazard आ गया, एक साइकोलॉजिकल Hazard आ गया और एक फिजिकल Hazard आ गया, ठीक है। तो वो एक रिस्क कंट्रोल में चले जाएगा। मतलब अब आपको ये तीन चीज़ करनी है। अगर आपको Hazard Identification में कुछ करना है तो ये तीन चीज़ें करनी है। अब when should Hazard Identification done, ठीक है, मतलब कि आपको Hazard Identification कब कब कर, करना है। तो सबसे पहले तो during, during design, during design and implementation procedure. इसमें क्या क्या आ जाएगा कि ड्यूरिंग डिज़ाइन मतलब कि जब जब अगर कुछ न्यू प्रोसेस कर रहे हैं या तो न्यू प्रोसीड्योर ला रहे हैं आपके प्रोडक्ट में, तो तब उस प्रोडक्ट की जो प्रोसीजर रहेगा आपको वो एनालाइज करना है कि उसमें क्या-क्या Hazard हो सकता है, क्या-क्या उसमें हार्म हो सकता है, है ना। और उसके बाद में इम्प्लीमेंटेशन प्रोसीड्योर मतलब कि अगर, अगर आपके यहाँ कोई सी नई मशीनरी आ रही है तो उसमें देखना है आपको कि उसमें मशीन गार्डनिंग प्रॉपर कहाँ कहाँ कर सकते हैं और क्या क्या वहाँ पे डैमेज हो सकता है, तो उसे कैसे प्रिवेंट करना है, ठीक है। उसके बाद में बिफोर टास्क डन, मतलब कि क्या है कि आपको अगर कोई सा टास्क हो रहा है आपकी इंडस्ट्री में जिसमें कि अलग-अलग रिस्क हो सकते हैं, तो वो आपको क्या है कि कोई सा टास्क हो ही रहा है और उसके पहले आपको पता करना है कि हाँ इसमें ये Hazard हो सकता है, तो हम-, हमें क्या है कि वर्कर को ये बताना है कि भैया आपको हेलमेट पहनना है, हाइट ऊपर काम हो रहा है, आप नीचे काम कर रहे हो, अगर कुछ टूल गिर गए तो क्या आपको डैमेज हो सकता है, ये भी एक Hazard में आएगा, ठीक है। उसके बाद में क्या होगा कि Hazard मतलब ये होना आपको हेलमेट पहनना है, ठीक है। उसके बाद में अगर कोई वेल्डिंग का काम हो रहा है तो आपको ग्लासेस पहनना है कि ये नहीं, उसके चीजल्स वगैरह, चीजल्स मतलब कि वो चिंगारियाँ, चिंगारियाँ अगर उड़ रही है आपके ऊपर तो वो भी एक Hazard में आएगा, ठीक है। उसके बाद में while task are being done, मतलब while task are being done, मतलब कि अगर आप जो आपका जो टास्क है वो कंप्लीट हो गया, उसके बाद में अगर उस चीज़ को करने के बाद में जो जो आपके, आपके सा-, आपके सामने जो चुने-, चुनौतियाँ आई हैं, मतलब कि आपके सामने जो कि हाँ ये, ये चीज़ नहीं हो रही, लेकिन हाँ वो कोई सा एक्सीडेंट हुआ नहीं है, लेकिन वहाँ पे चांसेस थे, मतलब कि नियर मिसेस जैसे कि बोल सकते हैं आप, वो अगर हो चुके हैं तो आपको क्या उसके ऊपर काम करना पड़ेगा कि हाँ मुझे अब Hazard Identification हो गया है, अब इसको कैसे अपन, अ, कम कर सकते हैं या उसके चांसेस बिल्कुल ज़ीरो करना है, ठीक है। उसके बाद में ड्यूरिंग इंस्पेक्शन, मतलब कि आप, आ, जैसे सेफ्टी ऑफिसर आप अगर इंस्पेक्शन करने जा रहे हैं, ठीक है, तो आप वहाँ पे इंस्पेक्शन करने जा रहे हैं तो अगर किसी मशीन, मान लीजिए किसी मशीन के पास में गार्डनिंग नहीं है और आपको अगर वो पॉइंट दिखा है तो उस मशीन गार्डनिंग करने से क्या होगा कि आपको जो Hazard है वो एकदम मिनिमम होने के चांसेस है, ठीक है ना। मतलब अगर मशीन गार्डनिंग कर दी है तो कोई भी वर्कर है, अगर उसका हाथ कभी गलती से भी अगर हाथ या पैर कुछ भी अगर उधर जाता है तो वो उससे बच जाएगा, ठीक है। तो इंस्पेक्शन में क्या हो जाएगा कि अगर आप फॉर्मल इनफॉर्मल, जैसे कि आप कहीं फॉर मतलब कोई कोई सी इंडस्ट्री में हर एक वीक में इंस्पेक्शन होता है और किसी किसी में महीने भर में होता है, एज अ मंथ, ठीक है। तो क्या है, अगर ये, ये हो जाएगा फॉर्मल में, तो आप अगर फॉर्मल में जा रहे हैं तो वो तो आपके पास चेकलिस्ट रहेगी तो उसमें हो जाएगा। जैसे इनफॉर्मल, अगर आप जैसे वहाँ से गुजर रहे हो और आपको एक पॉइंट दिखता है कि हाँ यहाँ पर ये होना चाहिए कि जैसे कि अगर कोई वर्कर काम कर रहा है और उसने हेलमेट नहीं पहना है, जैसे कि क्या बहुत सारे वर्कर्स जो होते हैं वो मक्कारी करते हैं, तो आपका एक वो पॉइंट आपका इंस्पेक्शन में हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद में आफ्टर इंसिडेंट, मतलब अगर कोई सा भी इंसिडेंट होता है तो उसके बाद में क्या है कि वो इंसिडेंट हुआ है, मतलब कि ऑब्वियसली है कुछ ना कुछ गलती होगी, वहाँ पे कुछ ना कुछ Hazard होगा, ठीक है। अगर वो Hazard है तो उसके बाद में आप वहाँ पे क्या क्या प्रिवेंशन रख सकते हैं, है ना, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा आफ्टर इंसिडेंट्स में कि हाँ इसके बाद आपको Hazard Identification करना ही है, ठीक है। उसमें क्या है नियर मिसेस, जैसे कि क्या क्या इसमें क्या क्या इंक्लूड हो जाएगा, इसमें इंक्लूड हो जाएगा नियर मिस, ठीक, इसमें नियर मिस हो जाएगा, फिर उसके बाद में इंजरीज हो जाएगा। अगर किसी, अगर किसी वर्कर को इंजरी हो रही, इंजरी हो रही है तो आपको क्या करना पड़ेगा उस वक्त पे कि पहले तो सबसे पहले तो उसको फर्स्ट एड देना है, वो तो देना है, ठीक है, वो साथ में नहीं आएगा, ठीक है। तो क्या है कि आपको ये करना पड़ेगा। उसके बाद में where can find more information about Hazard, where can find more information about Hazard, मतलब कि आपको कहाँ कहाँ से ज़्यादा उसकी बा-, वो मतलब Hazard के बारे में पता चल जाएगा। तो सबसे पहले एम एस डी एस या एस डी एस, मतलब या तो एम एस डी एस बोलो या एस डी एस बोलो, बात एक ही है। एम एस डी एस मिल जाएगी आपको, M S D S material safety data sheet या तो सेफ्टी डाटा शीट, ठीक है। उस पर पूरा सोलह सेक्शन रहते हैं एम एस डी एस में, आपको उसमें पूरी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी कि यहाँ पे ये ये हो सकता है, उसकी प्रॉपर्टीज़ क्या क्या है। उसके बाद में मैन्युफैक्चरिंग ऑपरेटिंग, मैन्युफैक्चरिंग ऑपरेटिंग, मतलब कि या ऑपरेटिंग और प्रोसीड्योर, मतलब कि मान लीजिए आपकी इंडस्ट्री में कोई नई मशीनरी आ रही है तो उसके साथ एक मैनुअल आता है, उस मैनुअल में पूरा मैन्युफैक्चरिंग का क्या, उसको कैसे कैसे यूज़ करना है और उसमें क्या क्या आप सेफ्टी रख सकते हैं वो पूरा उस मैनुअल में लिखा रहता है। तो उससे भी आपको पता चल जाएगा कि ये Hazard हो सकता है और इसमें आपको, अ, क्या-क्या वर्कर को बताना है कि ये करना रहेगा।